और उसके बाद शरीर बनता है। इसलिए मानस गांव के भक्तों, रामचरितमानस की एक चौपाई में बाबा तुलसीदास कहते हैं क्या, सबसे पहले तो ये मानव तन मिलना मुश्किल, वो मिल गया, मिल गया आपको, लेकिन उससे भी दुर्लभ किसी संत का सानिध्य मिलना और, और उससे भी दुर्लभ परमात्मा और मोक्ष को पाना। जिस प्रकार दर्पण आपके तन के दागों को दिखाकर, अगर काला टीका लगाओ चेहरे पर, आप दर्पण देखो तो क्या करोगे, क्या करोगे? कुछ तो बोल दिया करो, पोंछ दोगे, हटा दोगे। जिस प्रकार शीशा आपके तन के दागों को दूर करता है, उसी प्रकार ये भागवत आपके मन के दागों को दूर करके आपको निर्मल करके आपका संबंध परमात्मा से जोड़ देगी। आज तो पहला दिन है, इसमें आना बैठना सौभाग्य की बात। अगर इसके बाहर से भी गुजर जाए तो भी ये भागवत फल देती है। पाप ताप संताप को मिटना कर आपको भगवान से मिला देती है। और भगवान से मिलाने का मतलब ये मत समझना कि सातवें दिन लुढ़क जाओ, नहीं, जो जीते जी भगवान से नहीं मिल सका वो मरने के बाद भी नहीं मिलता। बोलना पड़ेगा महाराज। तो आइए हरि नाम हरि कीर्तन करते हुए, और ये भागवत क्या करेगी? आजकल सबके जीवन में चिंताएं हैं, दुख है, हर कोई माथा पकड़े रहता है। चिंता करो मिले बीमारी, चिंतन करो मिले बिहारी, मानो तो मौज है वरना समस्या रोज है। और आपके जीवन में चाहे आप बोलो ना बोलो, लेकिन अनेकों समस्याएं हैं हैं, लेकिन आइए बैठिए, इस कथा को श्रवण पान करिए। और इस कथा में जो बताया जाए, मैंने कहा ना, ना पढ़ के सीखा है, ना रो के सीखा, ना हंस के सीखा है, मैंने जो भी सीखा अपने गुरुजी का हो के सीखा है। आपकी भलाई, आपके गांव की भलाई और आपका संबंध परमात्मा से जुड़े, और परमात्मा कहीं दूर नहीं, आपके हृदय में विराजमान है, आपके अंदर विराजमान है। मोको कहाँ ढूंढे रे बंदे, मैं तो तेरे पास में, लेकिन अंदर बैठा वो परमात्मा मिले कैसे? परमात्मा आपके अंदर है। जब भी आप चोरी करते हो, बुरा करते हो, किसी के बारे में बुरा कहता ना, जो कथाओं में आकर माताएं चप्पल चुरा के लेके जाती है, चप्पल भले ही चुरा के लेके जाओ, लेकिन अंदर से आवाज आती है। बस जितना आपके जीवन में सत्संग होगा, कथा होगी, भजन होगा, सेवा होगी, ये आत्मा अंदर बैठी ये आत्मा प्रज्वलित होती जाएगी और।